आप सभी को जोहार है अपनी बाते रखने से पहले आज मैं हेमन सोरेंजी का पत्र लेकर के आई हूँ जो उन्होंने जेल से बेजा है सबसे पहले मैं आपसे दर्ख्वास करना चाहूंगी कि उन्होंने जो भी लिखा है आज मैं आपके सामने पढ़ने वाली हूँ क्योंकि ये सारा संदेश आप सभी के लिए जार्खंड वासियों के लिए पूरे देश वासियों के लिए है तो कृप्या गरके इसको जरूर ध्यान से सुनियेगा उल्गुलान की धर्ती जार्खंड में आयोजित उल्गुलान नयाय महा रैली में पूरे जार्खंड के विफिन गाउं पंचायत तोले से आय हुए बड़े बुजूर्ख, माताएं, बच्चे, बेहने और मेरे साथियों साथ ही मेरे पूरे देश से आय हुए इंडिया महा गडबंधन के नेतागणों को धर्ती आबा, बिर्सामुंडा, सिद्धुकानों, सहीद, सहीद, अमीर शहीदों कि इस पावन धर्ती पर मैं बिर्साकारा से ही आप सभी को हार्तिक अभिनंदन और जुहार करता हूँ आज इस महा रैली में मौझूद राज निर्माता दिशम गुरू शीबु सोरेन जी को चरन्स पर्ष करता हूँ साथियों आज जारखन उल्गुलान रैली में आपके साथ नहीं हो आपको मालूम है कि विगत चार सालों से विपक्ष मेरे विरुद शर्यंत रच रच कर आखिरकार एक बेबुनियाद आरोप के में मुझे कई धाई महीनों से बिर्सा जेल में बंद करके रखा है और इसी प्रकार हमारे महागडबंधन दल के आम आदमी पार्टी के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को भी उनके सहीयोगियों के साथ दिल्ली के तिहार जेल में डाल रखा है साथियों ये आजादी के बाद पहली बार है जब किसी पार्टी के शीर्ष नेता एवं मुख्य मंत्रियों को और मंत्रियों को चुनाव के ठीक पहले सून योजित तरीके से बेबुनियाद आरोपों पर जेलों में डाला जा रहा है खैर कोई बात नहीं मुझे आज जेल में रहते हुए भी खुशी हो रही है कि जिस लोकतंतर की रक्षा और हक अधिकार की लड़ाई को हम लड़ रहे हैं उसे हम ही नहीं बलकि देश के और विभिन राज्यों के दल और क्रांतिकारी नेतागण वही लड़ाई लड़ रहे हैं आज उल्गुलान महारैली में आए क्रांतिकारी नेताओं की मौझुदगी इसका गवा है कि आज इस उल्गुलान महारैली के मंच पर आदर्निया मलिका अर्जुन खडगे जी जो अभी नहीं है राहुल गांदी जी अखिलेश यादव जी फारुक अब्दुल्ला जी चंपई सोरेन जी भागवत मान जी तेजस्वी यादव जी श्रीमती सुनीता केजरिवाल जी दिपांकर भटाचारे जी संजै सिंग जी श्रीमती प्रियंका चतुरवेदी जी और विवेक गुपता जी का मैं पुनह अभी वादन करता हूं साथियों आज का ये जारखंड उल्गुलान महारैली से जारखंडी भाईयों के नामने से कई बातों का पता चल रहा होगा जी हाँ साथियों उल्गुलान का मतलब ही है अब और नहीं चलेगी ठगों की सरकार लोगतंत्र लुटने नहीं देंगे सम्विदान खत्म नहीं होने देंगे देश तूटने नहीं देंगे मेरे साथ आप लोग जोर से बोलिए इंकलाब जिन्दाबाद साथियों दो हजार चौबिस का लोग सभाचुनाव चल रहा है एक तरफ हम सब इंडिया महाबगडबंधन के लोग हैं और दूसरी तरफ पूझी पतियों की जमात और शरियंत्रकारी केंद्र सरकार एंडिये के लोग साथियों आज देश एक विशम परिस्तिती से गुजर रहा है विगत दो हजार चौदा से केंद्र में भाजपा एंडिये की सरकार चल रही है और दो दो बार देश की जमता ने एंडिये को सरकार बनने का मौका भी दिया देश की सरकार का जनाधार को देश के लोगों ने दे दिया पर पूरे देश की राज्यों की सरकार का जनाधार एंडिये को नहीं दिया परन्तु दो हजार चौदा में एंडिये सरकार बनते ही पूरे देश के राज्यों में अपना कबजा चाहते हैं आपने सुना ही होगा विभिन सूचना तंत्र के माध्यम से कि गैर भाजपा सरकार राज्यों को किस तरीके से परिशान और उनके साथ सौतेला वेभार किया जा रहा है कहीं सरकार गिराई जा रही है तो कहीं MP, MLA खरीत फरोत की जा रही है जो ग्यार भाजपा सरकार उनके साथ नहीं आते हैं तो इसका उधारन है कि आज हम जेलों से आप तक बंदीपत्रों के माध्यम से संदेश भेजना पड़ रहा है साथियों यह देश हमें भीग में नहीं मिली है इस देश को पाने के लिए अंगिनत शहादत हुई है कई इतिहास की किताब हमारे सोतंतरता सेनानियों के नाम से पटे पड़े है साथियों विगत कई साल के शरियंद्र कफल NDS को 2014 में पूर बहमत से सरकार बनाने को मिली देश के लोगों को बड़ी चतुराई से सपने दिखाए आखों में धूल जोका गया हर जाती धर्म के लोग को मुर्क बनाया गया बड़ी चतुराई से 2014 से आज तक देश के यूवा, महिला, बुजर्ग, किसान, आदिवासी दलितों को ठगा गया ऐसे जैसे एक स्टेज में दिखाने वाला जादुकर किस तरह पूरे देश को अलग-अलग माध्यम से अलग-अलग सूचना तंत्रों के माध्यम से देश वासियों को निरंतर ठगने का प्रयास चल रहा है इस चुनाब में बड़े प्यमाने पर केंद्र एजंसियों का दुर्यूप्यों किया जा रहा है उनके माध्यम से विपक्ष की अवास को कुछलने का काम शुरू हो रहा है आज केंद्र सरकार ऐसे-ऐसे कानून का निर्मान कर रही है जिससे देश वासियों को तो नुकसान होना ही है चाहे वो किसी भी वर्ग जाती धर्म का ही क्यों ना हो साथी साथ इस देश के लोकतंत्र को भी खत्रा होगा और संविधान को भी खत्रा होगा साथियों जार्खन देश का सबसे गरीब राज्य है यहां के लोग गरीब हैं पर जार्खन गरीब नहीं है हमारे प्राकृतिक संसाधनों से पूरा देश चलता है इसके बदले में हमें क्या मिलता है पलायन, विस्थापन, भुकमरी, बिमारी हम अपना हक मांगते हैं तो हमें जेल में डाल दिया जाता है साथियों बहुत सारी बाते हैं कहने को वर्तमान केंदर सरकार के कर्तुतों के बारे में अगर बाते शुरू की जाएं तो रात और दिन कम पड़ जाएगा आज आपके सामने देश के कई अनुभवी नेतागण मौजूद है क्रांतिकारी यूबा साथीगण है जो आप सभी को कई सारी बाते बताएंगे कि किस तरीके से पूरे देश को केंदर सरकार ने ठगा है और लूटा है साथियों हम जानते हैं जारकन आदिवासी बहुल राजे है आप सभी को याद होगा नहीं तो मैं याद दिलाता हूँ कि राज अलग होने के बाद राज में विधान सभाज सीटों की संख्या बढ़ाने के लिए राज में परिसीमन का प्रस्ताव बढ़ गया था जिसे बड़ी संख्या में आदिवासीयों आरक्षित सीटों की संख्या घटाने की बात कही जा रही थी तो उस समय हमारे दिशुम गुरु शिबू सुरेन जी के नित्रत्म में पूरे राज में सदन से लेकर के सड़क तक विरोध किया गया और इस विरोध के फल सुरूब आज हमारे राज में परिसीमन लागू नहीं हो पाई जब ये चर्चा चली उस समय भी केंद्र में भाज़पा की ही सरकार थी 2026 तक के लिए इसको टाल दिया गया यह विशय वर्थमान लोगसपा चुनाव के बाद फिर से राजी के सामने आने वाला है जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि केंद्र सरकार जिस तरह से नए नए कानून बना रही है उन कानूनों में सबसे अधिक प्रभावित आदिवासी छेत्र और आदिवासी समदाय को होने जा रहा है जारखंडी सदियों से जल जगल जमीन के लिए लड़ाई लड़ता रहा है जल जगल जमीन के लिए हमारे अनेक पूरवजों ने अपनी सिहादत दी है और आज के परिपेक्ष में केंद्र सरकार की सोच आदिवासी दलित पिछडा मजदूर किसान विरोधी रहा है और इनके दस साल की कारिकाल में सबसे अधिक और बड़े ही निर्मम तरीके से आदिवासी समुदायों को और उनके अनुसूचित छेत्रों पर इनकी बुरी नजर है उधारन के तौर पर आप देख सकते हैं विगत कई महीनों से मनिपूर जल रहा है वहां के आदिवासी बहु बेटियों की इज़त लुटी जा रही है पूरा देश देख रहा है पर केंदर सरकार चुप है आज तक केंदर सरकार ने कोई सूद नहीं ली है ये है इनका आदिवासी प्रेम लताक को छटी अनुसूची में डालने का वादा कर वर्सोट तक ठगा गया और अंध में छटी अनुसूची गोशित करने से मुकर गई आज वहां के भ्यानक ठंड में भी लोग शुनी की डिग्री में भी अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं ये है इनका आदिवासी प्रेम साथियों देश में सभी अधू शेडियूल एरिया पर इनके गिद नजर है जारकन में कई महत्पून और समवेदन शील कानूल लागू हैं जैसे C&D Act, SPT Act, Wilkinson Act इतियादी अगर NDA सरकार 2024 की चुनाव जीतिती है तो राज और देश के आदिवासियों के ऊपर बहुत बड़ा खत्रा बन जाएगा इसलिए किसी भी कीमत पर जारकन को बचाना है साथियों जारकन में कुछ समवेदन शीन मुद्दे हैं जैसे सरना धर्म कोड राज में लागू किया जाना खतियान आधारित साने और नियोजन नीती बनाना पिछडों को 27 प्रतीशत आरक्षन के लिए माल प्रशस्त करना स्थानिय भाषा और संस्कृति को पहचान दिलाने का कारे करना इत्यादी मैं इन विश्यों पर विस्तिर्थ में नहीं जा रहा हूँ पर ये कहना चाहूंगा कि ये सभी चीजे तभी लागू होंगी जब केंद्र की पूंची पती और तानशा सरकार को केंद्र से बेदेखल किया जाए साथियों मैं अपना ये संदेश समाप्त करने से पहले कहना चाहता हूं कि जारखन वीरों की धर्ती है हमेशा से जारखन के मूलवासि आदिवासियों ने राजर के हक अधिकार के लिए संगर्ष किया है अपने संगर्षों का लोहा भी बनमाया है जारखन के लोग अपने हक अधिकार की लड़ाई तब तक लड़ते रहेंगे जब तक वो हासिल न हो जाए आज उसी संघर्ष का ये नतीजा है कि वर्ष 2000 में गुरुजी के नित्रत में हमें जार्खन राज मिला और उसी संघर्ष से ही राज अलग होने के बाद हम लोगों ने राज में महागडबंधन की मजबूत सरकार बनाई और अब मजबूत उलगुलान की आवास करते हुए 2024 के लोगसभाद चुनाव मजबूती से लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी जुमले वालों वाली केंदर सरकार को की नाका में देश को ठगने वालों की और देश की अखंडता को तोडने की बाते करने वालों को इस जार्खन से भी खदेड़ा जाएगा और दिल्ली की गद्दी से भी खदेड़ा जाएगा इनी बातों के साथ आप सब को उल्गुलान महा रैली में आने के लिए बहुत बहुत आभार है अब हम अपने जारखन की इस प्रवात्तारा मैदान से इतनी जोर से आवाज लगाएंगे कि होटवार जेल में पैठे हेमन जी को पूरे जारखन की आवाज सुनाई देनी चाहिए जोर से हम लोग सब बोलेंगे जै हिंद जै हिंद जै हिंद जै जै जारखन जै जारखन दिशुम गोरो शीबो सुरें जिन्दाबाद हेमन सुरें जिन्दाबाद जैल का ताला तूटेगा जैल सा ताला तूटेगा जैल का ताला तूटेगा जैल का ताला तूटेगा जैल का ताला तूटेगा आप सभी को यहां आने के लिए अपने हृदे की गहराईयों से मैं आप सभी को आभार प्रकट करती हूँ जोहार है कि अजय को कि अजय को रहां जा हुजए ऑल कर दो है